नमस्कार देसुनिया की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है आप देख रहे हैं खबर बोक्सोर आज के इस बुलिटीन में हम बात करेंगे ये तो थी टोप ट्रेंडिंग हेड्लाइन्स चलिए अब सब ही खबरों को विस्तार से जानते हैं प्रधानमंत्री मोदी ने 6,640 करोड के प्रोजेक्ट का क्याउध घाटन और सिलनास वही नितीश बोले अब पीम को छोड़ कर कही नहीं जाओंगा बीते दिन पीम नरेंद्र मोदी जमोई पहुचे थे जहां पीम मोदी भगवान बिरसा मुंडा की 150 वी जैनती पर जनजातिय गोराव दिवश कारिकरम में शामिल हुए इस जोरान पीम मोदी ने बिरसा मुंडा के नाम पर 150 रुपे का सिक्का और 5 रुपे का समार्ग डाग टिकट भी जारी किया साथी इस जोरान पीम ने 6,640 करोड रुपे से अधिक की योजनाव का उधखाटन और सिलनास भी किया इसके अलावा दो जनजातिय फ्रीडम फाइटर म्यूजियम और दो जनजातिय रिसर्च सेंटर का उधखाटन भी किया वही कारिकरम में सियम नितीश कुमार ने भी फिर से कहीं और नय जाने की बात को दोहरा दिया उन्होंने कहा कि दो बार गलती हुई है लेकिन अब हमीशा पीम मोदी के साथ ही रहेंगी बिरसा मुंडा की 150 वी जैनती पर राष्टपती और उपराष्टपती ने सर्धांजली दी वही केंद्र ने मनाया जनजातिय गोराव दिवस राष्टपती द्रोपती मुर्मो ने राष्ट की अगुवाई करते हुए आदिवासी ने ता बिरसा मुंडा को उनकी जैनती पर श्रधांजली अर्पित की बिरसा मुंडा की जैनती को जनजातिय गोराव दिवस के रूप में मनाया जाता है आपको बता दें कि राष्टपती द्रोपती मुर्मो और उपराष्टपती जगदीब धनकड और लोकसभा अध्यक सोम बिर्ला ने संसत परिशर में प्रेणा इस्थल पर बिरसा मुंडा की प्रतिमा पर पुष्पांजली अर्पित की इस अफसर पर राज्यसभा के ठी अर्पती हरी वन्ष भी मोजूद रही। तिर्हिं राहुल गान्दी ने कहा कि नरिंद्र मोधी अरपथी की कटकुतली हैं, वहें वही करते हैं जो अरपथी कहते हैं दिल्ली के सराय काले खाथ चोक का बदला नाम अब बिर्सा मुंडा चोक के नाम से जाना जाएगा केंद्र ने लिया बड़ा फैसला अब दिल्ली के सराय काले खांच चोक का नाम बदल कर बिर्शा मुंडा चोक कर दिया गया है। संभोधित क्या वहीं इस दुरान जारकन के देवघर में पीम नरेंद्र मोधी के प्लेन में तकनी की खराबी आ गई जिसके चलते पीम के हेलिकोप्टर की देवघर एयरपोर्ट पर अमर्जनसी लेंडिंग करानी पड़ी। इस कारण उनको दिल्ली लोटने में भी देर हु बताय जा रहा है कि एयर ट्रैफिक कंट्रोल से गोड़ा के बेल बुड़ा से हेलिकोप्टर को उडान भरने की अनुमती नहीं मिली। इसके बाद जम कर हुए बवाल के बाद उडान की अनुमती मिल गई। वहीं कोंग्रेस प्रत्यासी दिपिका पांडे सिंग ने जाशन किया और किसी भी विपक्षी नेता के साथ ऐसी घटना कभी नहीं हुए यहां स्वीकारिय नहीं है। पोश्ट किया और कहा कि भाजपान इस पक्ष चुनाव और स्वस्त चुनाव प्रनाली में विश्वास करती है। और मानेनिय चुनावायों के बनाए गए सभी नियमों का पालन भी करती है। देशों की तहट किसी भी आपदा को राष्टी आपदा गोशित करने का कोई प्रावधान नहीं है। केंद्र के इस फैसले पर प्रियंका गांधी ने हमला बोला है। अगली खबर है भारत ने पिनाक रोकेट लोंचर का क्या सफल परिक्षन चीन पाकिस्तान की लगी वार। भारत के DRD-ो ने गाइडेड पिनाक विपन सिस्टम का सफल परिक्षन किया है जो पूरी तरह से स्वदेशी है वहीं ये सिस्टम केवल 44 सेकंड में 12 रोकेट दाग सकता है यानि की 4 सेकंड में 1 रोकेट परिक्षन के दुरान इसकी मारक्षमता, सटीकता और एक साथ कई ल रोक्षा को सफलता पूर्वक भेदने में कामियाब रही। की सैली उबरोय का स्थान लेंगे सैली ने 2023 में पद संभाला था। की वीर सिंग दिंगान को सीमा पूरी से टिकट दिया जाएगा। केजिवाल ने कहा कि पार्टी और यह देश किसी की बपोती नहीं जहां भी अच्छे लोग हैं उन्हें टिकट मिलना चाहिए। की नई तारिक का हुआ एलान 22 दिसंबर को आयूजित हुगी परिक्षा। नो बजे से साड़े ग्यारा बजे तक और दोपैर ढ़ाई बजे से साड़े चार बजे तक होगी। महराष्ट में महिंगाई को लेकर भढ़के अजदुदीन ओविसी मोधी सरकार पर हमला बोलते हुए बताई फ्री की योसनाव की सच्चाई। महराष्ट विधानसबाद चुनाव की तारीक जैसे जैसे नजदीक आ रही हैं वैसे वैसे प्रदीश में सियासी पारा चड़ता जा रहा है। इस बीच AIMIM के राष्टे अध्यक सस्दुदीन ओविसी का एक वीडियो सोसल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है। लेकर बड़ी तकरार आप मंत्री बोले एक इंच जमीन नहीं देंगे सीम से नी बोले कि हम लेकर रहेंगे। चंडिगड में हर्याना का नय विधान सबाब भवन बनाने को लेकर पंजाब और हर्याना में सभी राजनितिक दलों के नेता आमने सामने आ गए हैं। पंजाब के वित मंत्री हर्पाल सिंग चीमा ने इस मुद्य को लेकर पंजाब के राजिपाल वे चंडिगड के प्रशासक गुलाप चंडिगड का तारिया से मुलाकात की है। एक बींच जमीन हर्याना को नहीं देंगे। वहीं इस मामले में हर्याना के मुख्य मंत्री नायाप सिंग सेने ने कहा कि चंडिगड पर हर्याना का भी हक है। पर क्या कि ब्रधान मंत्री ने खूकले वादे की हैं उन्होंने कहा कि चत्रपती संबाजी नगर के प्रती भाजपा का प्रेम भी जूटा है। नाती उन्होंने कहा कि 20 नवबर को होने वाले महराश्ट विधान सबाच चुनाव से तैख हो जाएगा कि यह हैं राज्य महात्मा फूले बाबा साहब अंबेट कर और छत्रपती शाहु जैसे पुजनिये लोगों का है या मोधी शाह अडानी की तिकड़ी का है। अपने बयान से पलट गए अजीद पवार पहले दावा करते हुए कहा था कि बीजेपी अंसीपी की सरकार बनाने से जुड़ी बैठक में अडानी मोधूद थे। अंसीपी प्रमुक अजीद पवार ने एक इंटरव्यू में दावा किया कि 2019 में बीजेपी अंसीपी के गटबंदन की जब महराष्ट में सरकार बन रही थी तब उसमें अमित शाह, गोतम अडानी, देविंदर फंड़न वीज और शर्रत पवार मोधूद थे। हलांकि अब वहें अपने बयान से पलट गए हैं और कहा कि उनके बयान को गलत तरीके जे पेस किया गया है। अकवाद और देश के दुश्मनों के खिलाफ एकजुट होना चाहिए। सभी भारतियों को एकजुट होना चाहिए और ये किसी को बाटने के लिए नहीं हैं लेगिन दुखी बात ये हैं कि लोग इसका गलत मतलब निकाल रहे हैं। वोने ननकाना साहिब में पहुँच कर माथा टेका। वहीं सीम भगवंत मान एक्टर कमर जीत अनमोल के साथ अम्रतसर में नतमस्तक हुए। अंतरिक से आई बड़ी खबर इश्रो ने चंद्रियान टू को तबाह होने से बचाया। चंद्रियान टू अपना काम करते हुए अंतरिक्ष में कोरियाई ओर्बीटर से टकराने वाला था। लेकिन इससे पहले इश्रो ने इस सिचुएशन को कंट्रोल कर लिया और एक बड़े हाथसे को समय रहते टाल दिया। राजसान में ब्रामन को सीम बनाने में एहम भूमिकानी भाई अध्यात्मिक गुरू रामभदराचारिय ने किया बड़ा दावा। प्रशिद अध्यात्मिक गुरू रामभदराचारिय ने बड़ा दावा करते हुए कहा है कि उनके सुझाव पर ही राजस्तान को ब्रामन मुख्यमंत्री मिला है। यह दावा रामभदराचारिय ने जयपूर के विद्यादर नगर स्टेडियम में चल रही रामकथा में शामिल हुए मुख्यमंत्री बजनलाल शर्मा से बाचीत के दोरान किया। मुख्यमंत्री की मुजूदगी में दिये गए इस बयान ने सब राजय के राजनेतिक हलकों में खासी बहस छेड़ दी है। हालांकि मुख्यमंत्री शर्मा ने रामभदराचारे के टिपणी पर सार्वजनिक रूप से कोई टिपणी नहीं किये। अगली बड़ी खबर है फंडनवीस बोले अजीत पवार दश्कों तक हिंदू विरोधियों के साथ रहे बटेंगे तो कटेंगे नारे में कुछ भी गलत नहीं उन्हें समझाने में थोड़ा वक्त लगेगा। महराष्ट में विदानसबा चुनाव के बीच डिप्टी सीम देविंदर फंडनवीस ने कहा कि उदव ठाकरे के लिए भाजपा के दर्वाजे बंद हो चुके हैं। महराष्ट में पार्टी भविशे में उनके साथ नहीं जाएगी। साथ ही उन्होंने बटेंगे तो कटेंगे का महायूती और भाजपा में हो रही विरोध पर कहा कि मुझे योगी जी के नारे में कुछ भी गलत नहीं लगता। इस देश का इतिहास देख लेजिए जब जब इस देश को जातियां प्रांतों और समुधायों में बाटा गया यह देश गुलाम हुआ है। Air Commission for Air Quality Management ने NCR यानि की हर्याना उत्रप्रदेश और राजस्तान से आने वाले बशों पर रोक लगा दी है। अलांकि CNG और Electric Vehicle के साथ BS4 डीजल बसों को इससे चूट दी गई है। वहीं इस बीच अमेरिकी सैंटिस्ट हीरेन जेटवा ने दिल्ली की सेटलाइट में शेयर की है। इसमें दिल्ली में घनाय स्मोक दिखाई दे रहा है। कारी के उपर हमला हुआ है। यह घटना दिखाती है कि राजस्तान का माहूल कैसा है। यह घटना बेहदी चिंता जनक है। नागपूर में कनेया कुमार बोले कि धर्म सब मिलकर बचाएंगे। ऐसा नहीं होगा कि हम धर्म बचाएंगे और डिप्टी सीम की पतनी इंस्टाग्राम रिल्स बनाएंगे। कॉंग्रेस नेता कनेया लाल कुमार ने माहराष्ट के नागपूर में माहराष्ट के डिप्टी सीम देविंदर फंडनवीज के धर्म युदवाले बयान का जवाब दिया। उन्होंने कहा कि जो नेता धर्म बचाने की बात कहें उनसे पूछ ये कि ऐसा तो नहीं होगा ना कि धर्म बचाने की जिम्मेदारी हमारी होगी और ओक्सफोर्ड के अमरीज में पढ़ने की जिम्मेदारी आपके बच्चों की होगी। अगर धर्म बचाना है तो सब मिलकर बचाएंगे ऐसा तो नहीं होगा ना कि हम धर्म बचाएंगे और डिप्टी सीम की पतने इंस्टाग्राम पर रिल्स बनाएंगे. क्या बीजेपी चुनाव आयोग द्वारा बनाए गए नियमों का पालन करती है अपनी राय कमेंट बोक्स में लिकर जरूर बताईएगा. फिर मिलते हैं नई और ताजा खबरों के साथ तब तक के लिए नमस्कार.